सब्सक्राइब कीजिए law updates यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को प्रेस करें न्यू लॉ रिलेटेड जानकारी के लिए।
दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बेनामी संपत्ति से जुड़ी कुछ सात बातों के बारे में बात करेंगे। पॉइंट नंबर वन, जब संपत्ति खरीदने वाला अपने पैसे से किसी और के नाम पर प्रॉपर्टी खरीदता है तो यह benami property कहलाती है। पॉइंट नंबर टू, लेकिन शर्त यह है कि खरीद में लगा पैसा आमदनी के ज्ञात स्रोतों से बाहर का होना चाहिए। भुगतान चाहे सीधे तौर पर भी किया जाए या फिर घुमा फिराकर। पॉइंट नंबर थ्री, अगर खरीदार ने इसे परिवार के किसी व्यक्ति या किसी करीबी के नाम पर भी खरीदा हो तब भी ये benami property ही कही जाएगी। पॉइंट नंबर फोर, सीधे शब्दों में कहें तो बेनामी संपत्ति खरीदने वाला व्यक्ति कानून मिलकियत अपने नाम नहीं रखता, लेकिन प्रॉपर्टी पर कब्जा रखता है। पॉइंट नंबर फाइव, 1988 के कानून में किया गया संशोधन 1 नवंबर 2016 से लागू हो गया है। इसके तहत केंद्र सरकार के पास ऐसी प्रॉपर्टी को जब्त करने का अधिकार है। पॉइंट नंबर सिक्स, बेनामी संपत्ति की लेन देन के लिए दोषी पाए गए व्यक्ति को सात साल तक के कैद की सजा हो सकती है और प्रॉपर्टी की बाजार कीमत के एक चौथाई के बराबर जुर्माना लगाया जा सकता है। पॉइंट नंबर सेवन, काले धन पर जांच के लिए सुप्रीम कोर्ट की तरफ से गठित की गई कमेटी ने तीन लाख से ज़्यादा के नकद लेन देन पर रोक लगाए जाने की सिफारिश की थी। तो दोस्तों, उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो फिर वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स को शेयर करें और कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी। और हाँ, ऐसे ही लॉ रिलेटेड जानकारी के लिए हमारा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें।